सो हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। सो, आज हम class 11th biology chapter number 2 इसके इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ करेंगे, जो कि आपका biological classification है। इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया है जो कि आपका चैप्टर नंबर 1 है class 11th biology का, the living world, उसके एमसीक्यूज़ मैंने कराए हैं, वो वीडियो आप जाके देखना। सो, आज हम चैप्टर 2 करेंगे the biological classification. सो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, which of the following are likely to be present in deep sea water. Options आपके पास हैं you bacteria, option B है ब्लू ग्रीन अलगी जिसको आप साइनोबैक्टीरिया भी कहते हैं, option C saprophytic fungi, option D archaea bacteria. So इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option D, that is archaea bacteria. Archaea bacteria आपके किंगडम मोनेरा से हैं, ओके, या किंगडम प्रोकैरियोटा जिसको आप कहते हैं, किंगडम मोनेरा या किंगडम प्रोकैरियोटा, इसी से बिलोंग करते हैं ये आर्किया बैक्टीरिया। और यही archaea bacteria some of the harsh conditions में रहते हैं, हार्श कंडीशंस में यही आर्किया बैक्टीरिया रहते हैं और यही डीप सी वाटर्स में भी रहते हैं। कुछ आर्किया बैक्टीरिया सलाइन कंडीशंस में रहते हैं, उनको हम हेलोफाइल्स कहते हैं। So option D is the correct option इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, question number 2, which one of the following is true for fungi. Option A they are phagotrophic, option B they lack a rigid cell wall, option C they are heterotrophs, option D they lack a nuclear membrane. So यहाँ पर आपको इनमें से ट्रू स्टेटमेंट बोलना है फंजाई के रिगार्डिंग। सो किंगडम फंजाई यहाँ पर आप देख सकते हो, इसी से क्वेश्चन है। सो, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number C, they are heterotrophs. जो फंजाई होते हैं ये हिटीरोट्रॉफ्स होते हैं, ये अपना फूड खुद नहीं बनाते हैं, ओके। जैसे आपके प्लांट्स हैं जो कि अपना फूड खुद बनाते हैं, उनको हम कहते हैं ऑटोट्रॉफ्स, जो अपना फूड खुद बनाते हैं। लाइक आपके प्लांट्स हैं वो फोटोसिंथेसिस की मदद से अपना खाना खुद बनाते हैं। लेकिन जो फंजाई हैं ये क्या होते हैं, ये सेप्रोट्रॉपिक होते हैं, ये दूसरों पे रहकर अपना जो फूड हासिल करते हैं, इनको हम हिटीरोट्रॉफस या सेप्रोट्रॉपिक कहते हैं। सो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option C. Okay, so option C is the correct option और question number 2, they are heterotrophs, fungi heterotrophic होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, specialized cells for fixing atmospheric nitrogen in nostoc are akinetes, heterocysts, hormogonia, nodules. So यहाँ पर जो इसका करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी हिटीरोसिस्टस। जो यहाँ पर नॉस्टॉक है, आपको पता है नॉस्टॉक किसकी एग्जांपल है, साइनोबैक्टीरिया। साइनोबैक्टीरिया या ब्लू ग्रीन अलगी भी हम इसको कहते हैं। सो, ये क्या करते हैं, जो साइनोबैक्टीरिया होते हैं या ब्लू ग्रीन अलगी, ये क्या करते हैं, ये जो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन होता है उसको फिक्स करते हैं, that is atmos fixing of atmospheric nitrogen. So यहाँ पर किन सेल्स की मदद से ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं, सो उनको कहते हैं हिटीरोसिस्टिस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, satellite RNAs are present in some, option A plant viruses, option B viroids, option C prions, option D bacteriophages. So इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option A, that is plant viruses. कुछ प्लांट वायरसेस में आपको सैटेलाइट आरएनए मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, five kingdom system of classification suggested by R H Whittaker is not based on. So आपको जो पता है कि five kingdom system of classification जो कि आर एच विटाकर ने दिया था 1969 में, ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, टेक्स्ट का पॉइंट है, याद रखना। और ये डेट भी आप खुद भी चेक करना, मुझे पता नहीं है कि यही एक्यूरेट है या नहीं, लेकिन मुझे लगता है 1969 में आर एच विटाकर ने five kingdom system of classification दी थी, जिसमें आपका किंगडम मोनीरा है, किंगडम प्रोटिस्टा है, किंगडम फंजे है, किंगडम प्लांटी है और किंगडम एनिमिलिया है, और यहाँ पर यही आपके पांच किंगडम्स हैं। सो यहाँ पर इसने तो क्लासिफिकेशन की, पांच किंगडम तो आर एच विटाकर ने दिए 1969 में, लेकिन यहाँ पर आपको बोलना है कि किस बेसिस पे उसने यहाँ पर इन चार में से आपको वो ऑप्शन बोलना है कि जिस पे इसने इनकी क्लासिफिकेशन नहीं की थी। अगर हम यहाँ पर मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात करें, इस बेसिस पे इसने क्लासिफिकेशन की थी, ओके, लाइक किंगडम मोनेरा कैसे अपना जो न्यूट्रिशन है ऑब्टेन करता है, लाइक अभी मैंने आपको बोला कि जो किंगडम फंजे हैं ये हिटीरोट्रॉपिक होते हैं, okay, heterotrophic mode of nutrition इनका होता है। लाइक किंगडम प्लांटी की अगर हम बात करें या प्लांट किंगडम, उनका जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है वो है ऑटोट्रॉपिक, ओके, वो है ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, क्योंकि वो फोटोसिंथेसिस करते हैं और अपना फूड ऑब्टेन करते हैं। किंगडम एनिमिलिया की अगर हम बात करें, एनिमल किंगडम जिसमें हम आते हैं, उनका भी जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है वो क्या है, हिटीरोट्रॉपिक, हम भी डिपेंड है प्लांट्स पे, okay, for our food requirements. So mode of nutrition इस पे यहाँ पर इसने क्लासिफिकेशन की थी। Complicity of body organisation, yes, इस ऑप्शन पे भी, या कम्प्लिसिटी ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन इस पे भी इसने यहाँ पर क्लासिफिकेशन की। मोड ऑफ रिप्रोडक्शन पे भी इसने क्लासिफिकेशन की है, ओके। सो जो इसका करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए। सो यहाँ पर आप देख सकते हो प्रेजेंस और absence of a well defined nucleus, so इस बेसिस पे इसने क्लासिफिकेशन नहीं की, ओके। सो ये ही इसका करेक्ट ऑप्शन है। सो जिनमें आप न्यूक्लियस देखते हो उनको हम यूकैरियोट्स कहते हैं, और जिनमें आप न्यूक्लियस नहीं देखते हो, वेल डिफाइंड न्यूक्लियस, उनको हम प्रोकैरियोट्स कहते हैं। सो किंगडम प्रोकैरियोटा जो है या kingdom Monera, so kingdom Monera ही में ओनली प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स हैं, और जो बाकी चार किंगडम्स हैं like kingdom Protista, kingdom Fungi, plant kingdom and animal kingdom, उनमें यूकैरियोट्स हैं, उनमें आपको वेल डिफाइंड न्यूक्लियस मिलेगा, लेकिन किंगडम मोनेरा में आपको नहीं मिलेगा। सो ये तो ओनली आप यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करोगे, ये सभी को डिफ्रेंशिएट नहीं करता है, ये किंगडम मोनेरा को डिफ्रेंशिएट करता है with rest four kingdoms, with rest four kingdoms. लेकिन जो यहाँ पर मोड ऑफ न्यूट्रिशन है या मोड ऑफ रिप्रोडक्शन या मोड ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, ये सभी में डिफरेंट हैं। ओके, ये सभी में डिफरेंट हैं, किसी में सेल वॉल है, किसी में नहीं है, किसी में सेलुलोज का है, किसी में hemicellulose, pectin, okay, different polysaccharides का है। सो यहाँ पर क्लासिफिकेशन इसने की आर एच विटेकर ने 1969 में इसने five kingdom system of classification दिया, लेकिन किस बेसिस पे, mode of reproduction, mode of nutrition, body organisation इस पे दिया, लेकिन इस पे यहाँ पर नहीं दिया। सो हमको यही कहना था is not based on. Next question आप यहाँ पर देख सकते हो, archaea bacteria differ from eubacteria in cell membrane, mode of nutrition, cell shape, mode of reproduction. So इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option C, cell shape. Next question आप यहाँ पर देख सकते हो, which of the following shows coiled RNA strand and capsomers? Polio virus, tobacco mosaic virus, measles virus, retrovirus. So इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option B, that is TMV, tobacco mosaic virus. Next question आप यहाँ पर देख सकते हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, viruses have option A DNA enclosed in a protein coat, option B prokaryotic nucleus, option C single chromosome, option D both DNA and RNA. So यहाँ पर इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option A. Okay, option A, DNA enclosed in a protein coat. एक चीज़ याद रखना, जो वायरसेस होते हैं ये ओनली दो कंपोनेंट्स के बने होते हैं, एक तो इनमें जेनेटिक मटेरियल होता है और इनमें प्रोटीन कोट होता है। जेनेटिक मटेरियल या तो डीएनए होगा या आरएनए, या तो डीएनए या आरएनए, लेकिन दोनों कभी नहीं होंगे। ओके, आरएनए तो दोनों कभी नहीं होंगे। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो वायरसेस होते हैं इनमें ओनली दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक तो जेनेटिक मटेरियल और एक प्रोटीन कोट। ओके, एक तो जेनेटिक मटेरियल और प्रोटीन कोट। जो प्रोटीन कोट होता है वो जेनेटिक मटेरियल को प्रोटेक्ट करता है। जेनेटिक मटेरियल या तो डीएनए होगा या आरएनए, दोनों कभी नहीं। ओके, एक ही होगा, या डीएनए होगा या आरएनए होगा। कुछ वायरस में आपको डीएनए मिलेगा जो कि जेनेटिक मटेरियल है, कुछ वायरस में आपको आरएनए मिलेगा जो कि जेनेटिक मटेरियल है, और जेनेटिक मटेरियल ही इनमें इन्फेक्शस होता है। आपको पता है वायरसेस इन्फेक्शन करते हैं, डिजीज करते हैं। सो जो डिजीज होता है, जो डिजीज होती हैं वो ही इस जेनेटिक मटेरियल से होती हैं। ओके, वो जेनेटिक मटेरियल से होती हैं डिजीजेस। सो ये याद रखना कि जो वायरसेस होते हैं ये दो कंपोनेंट्स के बना, बने होते हैं, एक तो इनमें जेनेटिक मटेरियल हो, होता है, वो या तो डीएनए होगा या आरएनए, और इनमें प्रोटीन कोट होता है बाहर से। ओके, प्रोटीन कोट होता है बाहर से। लाइक यहाँ पर मैं आपको बताऊँ, लाइक सपोज जो मैंने यहाँ पर ये साइकिल बनाया, ये प्रोटीन कोट हुआ, और जो मैं यहाँ पर बना रहा हूँ ये जेनेटिक मटेरियल है। सो ये जो जेनेटिक मटेरियल है यही इन्फेक्शस होता है। सो ये याद रखना, DNA enclosed in a protein coat, इसका यही ऑप्शन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो बोथ डीएनए एंड आरएनए, ये नहीं होगा, जैसे मैंने बोला एक ही होगा, या तो डीएनए होगा या आरएनए।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The motile bacteria can move by, जो बैक्टीरिया होते हैं, कुछ बैक्टीरिया यहाँ पर मोटाइल होते हैं यानी वो मूवमेंट दिखाते हैं, तो किसकी मदद से वो मोटाइल होते हैं या मूवमेंट दिखाते हैं? Fimbriae, flagella, cilia, pili. So इसका जो करेक्ट ऑप्शन है याद रखना फ्लैजिला है, कन्फ्यूजन यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना इन ऑप्शंस में। तो फ्लैजिला की मदद से बैक्टीरिया मूव करते हैं और जो फिम्ब्रे होते हैं इनमें इसकी मदद से ये अटैच होते हैं विद द होस्ट, ओके, इनकी मदद से अटैच होते हैं। और जो सीलिया होता है, सीलिया तो आपको पता है यूकैरियोट्स में होता है, ओके, यूकैरियोटिक सेल्स में आपका सीलिया होता है। और यहाँ पर पिलाई की भी फंक्शन आपकी टेक्स्ट बुक में है, सेल बायोलॉजी में इसकी फंक्शन चेक करना, वहाँ पर इन तीनों की फंक्शन हैं। पिलाई की फंक्शन मुझे भी याद नहीं आ रही है, लेकिन इसकी फंक्शन भी I think attachment with the host है। लेकिन जो फ्लैजिला है, फ्लैजिला की मदद से बैक्टीरिया मूवमेंट दिखाते हैं, फिम्ब्रे की मदद से और पिलाई की मदद से ये अटैच होते हैं विद द होस्ट. और सीलिया की, सीलिया भी यहाँ पर मूवमेंट में काम आता है, लेकिन यूकैरियोटिक सेल्स में। ये चारों फंक्शन याद रखना इंपॉर्टेंट। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, true nucleus is absent in Mucor, Vaccaria, Volvox, Anabaena. So यहाँ पर जो एक क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, लेकिन आपको सोचना है कि आप इसको कैसे अप्रोच करोगे। इसी वीडियो में मैंने पहले बोला कि जो आपके प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स हैं उनमें ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता है, उनमें वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है। सो सिंपल से आपको यहाँ पर देखना है कि प्रोकैरियोटिक की एग्जांपल कौन सी है या जो ऑर्गेनिजम्स किंगडम मोनीरा से बिलोंग करते हैं। मैंने आपको पहले भी बोला कि किंगडम मोनीरा पांच किंगडम में ऐसा किंगडम है जिसमें आपको प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स मिलेंगे और प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स की सबसे इंपॉर्टेंट खासियत जो है उनमें वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो साइनोबैक्टीरिया, मैंने आपको बोला कि बैक्टीरिया में आप पढ़ते हो साइनोबैक्टीरिया भी, archaea bacteria, you bacteria, you bacteria में साइनोबैक्टीरिया आप पढ़ते हो, या जिसको आप ब्लू ग्रीन अलगी भी कहते हो। जब मैंने बात की थी नाइट्रोजन फिक्सेशन की, सो वहाँ पर मैंने नॉस्टॉक की एग्जांपल बोली थी साइनोबैक्टीरिया में। सो साइनोबैक्टीरिया में एक और एग्जांपल याद रखना, एनाबीना। सो एनाबीना साइनोबैक्टीरिया है। साइनोबैक्टीरिया क्या है? बैक्टीरिया है। Bacteria means prokaryotic organisms, means जो किंगडम मोनेरा से बिलोंग करते हो, मीन्स कि जिनके पास ट्रू न्यूक्लियस नहीं है। सो इस तरीके से आपको क्वेश्चन को अप्रोच करना है। सो यही आपका करेक्ट ऑप्शन हो गया। यहाँ पर जो म्यूकर है ये किंगडम फंजे से बिलोंग करता है। किंगडम फंजे आपका यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है। वॉल्वोक्स आपको यहाँ पर वॉल्वोक्स आपको मिलेगा अलगे में, ओके, अलगे में जो कोलोनियल अलगे हैं Volvox, okay, I think so. So ये आपको मिलेगा अलगे में, जो कि किंगडम प्लांटी हैं, वो भी यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, उनमें भी ट्रू न्यूक्लियस यानी वेल डिफाइंड न्यूक्लियस है, ओके। सो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है एनाबीना। एनाबीना आपका ब्लूगिन, सॉरी ब्लूगिन अलगी बोलो या साइनोबैक्टीरिया बोलो, तो ये आपका प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, इसमें ट्रू न्यूक्लियस नहीं होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट और अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, टेक्स्ट से क्वेश्चन हैं। Which of the following structures is not found in prokaryotic cell. So यहाँ पर आपको बोलना है कि प्रोकैरियोटिक सेल्स में कौन से स्ट्रक्चर नहीं हैं इन चार में से। देखो अगर हम राइबोसोम्स की बात करें, राइबोसोम्स आपको प्रोकैरियोटिक्स ऑर्गेनिज्म में भी मिलेंगे और यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में भी मिलेंगे। मीजोसोम्स की बात करें, ये भी आपको दोनों में मिलेंगे। प्लाज्मा मेम्ब्रेन की बात करें, ये भी आपको दोनों में मिलेंगे। लेकिन जो न्यूक्लियर एनवेलप है ये प्रोकैरियोट्स में नहीं होता है। अभी मैंने बात की प्रोकैरियोट्स में वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है। वेल डिफाइंड न्यूक्लियस क्यों नहीं होता है? क्योंकि उनका जो न्यूक्लियस होता है वो वेल डिफाइंड क्यों नहीं होता है, वो ट्रू न्यूक्लियस क्यों नहीं होता है? क्योंकि उनमें न्यूक्लियर एनवेलप नहीं होता है। न्यूक्लियस को जो बाउंड करता है डबल मेम्ब्रेन न्यूक्लियर एनवेलप वो नहीं होता है। ओके, सो इसी वजह से उनको हम वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है, इसी वजह से प्रोकैरियोटिक सेल्स में या बैक्टीरिया में या जो आपका किंगडम मोनीरा है। सो राइबोसोम्स ये याद रखना, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। राइबोसोम्स आपको यूकैरियोट्स में भी मिलेंगे और प्रोकैरियोट्स में भी, और राइबोसोम्स आपको मदद करते हैं प्रोटीन सिंथेसिस में। मेसोसोम्स भी आपको दोनों में मिलेंगे। ओके, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो भी आपको दोनों में मिलेंगे, और जो यहाँ पर न्यूक्लियर एनवेलप है वो आपको यूकैरियोट्स में मिलेगा और प्रोकैरियोट्स में नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, किंगडम फंजे से क्वेश्चन है। The imperfect fungi which are decomposers of litter and help in mineral cycling. Option A basidiomycetes, option B phycomycetes, option A ascomycetes, option D deuteromycetes. So यहाँ पर आप देख सकते हो जो इम्परफेक्ट फंजे हैं या फंजे इम्परफेक्ट, ये किन को हम कहते हैं। ऑप्शंस आपने देखे, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option C deuteromycetes. Theoretical question है, डिटीरोमाइसीट्स को हम इम्परफेक्ट फंजे भी कहते हैं। क्यों कहते हैं देखो इसका रीज़न क्या है, लेकिन आप ये खुद भी चेक करना, मुझे अभी पूरा याद नहीं है, लेकिन यही रीज़न हो सकता है। जो डिटीरोमाइसीट्स हैं इनको इम्परफेक्ट फंजे इसलिए कहते हैं क्योंकि ये रिप्रोडक्शन आई थिंक नहीं दिखाते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ये नहीं दिखाते हैं, ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन दिखाते हैं, इसी वजह से इनको इम्परफेक्ट फंजे कहते हैं डिटीरोमाइसीट्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, जिस क्वेश्चन की हमने बात की थी इससे पहले भी, ओके, ये आपको अब आना चाहिए। So the structure that help some bacteria to attach to rocks and और होस्ट टिश्यू। सो यहाँ पर आप ऑप्शन देख सकते हो, फिम्ब्रे, मेसोसोम, होल्ड फास्ट, राइजोइड्स। जहाँ पर हमने फ्लैजिला की बात की, सीलिया की बात की, पिलाई की बात की और फिम्ब्रे की बात की उस ऑप्शन में जब मैंने बोला था, जब क्वेश्चन बोल रहा था कि बैक्टीरिया किस मदद से मूवमेंट करते हैं, मोटालिटी किस स्ट्रक्चर से दिखाते हैं, तो उसका ऑप्शन तो फ्लैजिला था, लेकिन वहाँ पर एक ऑप्शन फिम्ब्रे भी था। सो मैंने वहाँ पर बोला था कि फिम्ब्रे किस में मदद करता है, अटैच बैक्टीरिया अगर जो बैक्टीरिया है अगर इसको किसी चीज़ से अटैच होना है, किसी रॉक से अटैच होना है या किसी होस्ट सेल या होस्ट टिश्यू से अटैच होना है तो फिम्ब्रे की मदद से अटैच होगा। सो वहाँ पर मैंने बोला था कि बैक्टीरिया अटैच होते हैं विद द होस्ट सेल और with some rocks with the help of fimbriae. और मैंने वहाँ पर बोला था फ्लैजेला की मदद से बैक्टीरिया मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, पिक द रॉन्ग स्टेटमेंट। इन चार स्टेटमेंट्स में आपको यहाँ पर फॉल्स यानी गलत स्टेटमेंट देखना है। Protista have photosynthetic and heterotrophic mode of nutrition, yes होता है। उसके बाद some fungi are edible, yes कुछ फंजे यहाँ पर इडिबल हैं जो आप खाते हो। उसके बाद nuclear membrane is present in Monera, तो ये स्टेटमेंट गलत है। ओके, तो इसका यही ऑप्शन आ जाएगा, क्योंकि मैंने पहले भी बोला, दो बार ही बोला मैंने कि मोनेरा में किंग, जो किंगडम मोनेरा है यानी जो बैक्टीरिया है या जो किंगडम प्रो, प्रोकैरियोटा है, इनमें यहाँ पर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता है। लेकिन इसने यहाँ पर क्या बोला है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इनमें प्रेजेंट होता है, तो यही इसका रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। उसके बाद यहाँ पर cell wall is absent in Animalia, ये तो ठीक है, जो किंगडम एनिमिलिया है या एनिमल किंगडम है जिसमें से हम भी आते हैं, उनमें सेल वॉल नहीं होता है, हम में भी सेल वॉल नहीं होता है, लेकिन प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है। सो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option C, that is nuclear membrane is present in Monera. यही रॉन्ग स्टेटमेंट है क्योंकि यहाँ पर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन मोनीरा में प्रेजेंट नहीं होता है। जो किंगडम मोनीरा है या किंगडम प्रोकैरियोटा जिसमें आपके बैक्टीरिया हैं, इनमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, in which of the following organisms the cell walls form two thin overlapping, overlapping shells which fits together? Euglenoids, dinoflagellates, slime molds, chrysophytes. So इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन डी। सीधे ही डायरेक्टली टेक्स्ट बुक से क्वेश्चन उठाया गया है, वहाँ पर भी सीधे ही ऐसे स्टेटमेंट है कि यहाँ पर आप देख सकते हो, in which of the group of organisms the cell walls form two thin, दो थिन ओवरलैपिंग शेल जो कि आपस में फिट होते हैं। ये किन में होता है? क्राइसोफाइट्स में। ओके, जो ये इग्लिनोइड्स हैं, डायनोफ्लैजिलेट्स हैं, स्लाइम मोल्ड्स हैं, क्राइसोफाइट्स हैं, ये आपको किंगडम प्रोटिस्टा में मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हो, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टेक्स्ट से ही क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चन इस टेक्स्ट से ही है, इंपॉर्टेंट सभी क्वेश्चन है। ये भी आपका किंगडम फंजाई से क्वेश्चन है। Choose the wrong statement. Neurospora is used in the city in the study of biochemical genetics. Yes, ये करेक्ट स्टेटमेंट है, सीधे टेक्स्ट से है। ये याद रखना, ये स्टेटमेंट्स याद रखना कि जो न्यूरोस्पोरा है ये काम आता है बायोकेमिकल स्टडीज़ में या बायोकेमिकल जेनेटिक्स में।
उसके बाद जो ऑप्शन नंबर बी है, morels and truffles are poisonous mushrooms, ये आपका गलत स्टेटमेंट है। ये पॉइजनस नहीं होते हैं, ये एडिबल होते हैं। जैसे हमने उससे पहले एक क्वेश्चन में बात की थी कि कुछ मशरूम्स एडिबल होते हैं। एडिबल मीन जिनको हम यूज़ करते हैं एज फूड, जिनको हम खाते हैं, लाइक मशरूम्स को हम खाते हैं। सो मशरूम्स आपके किंगडम फंजे से बिलोंग करते हैं। सो जो मोरल्स हैं एंड ट्रफल्स हैं ये आपके पॉइजनस नहीं होते हैं, ये एडिबल होते हैं, हम इनको खाते हैं। Yeast is unicellular and useful in fermentation. Yes, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। यीस्ट जिसको आप सैक्रोमाइसिस सर्वेसी कहते हो, ये आपका किंगडम फंजे से हैं। यीस्ट जिसको आप सैक्रोमाइसिस सर्वेसी कहते हो, ये इसके लिए याद रखना कि ये यूनिसेलुलर होता है। यूनिसेलुलर फंजे की एग्जांपल यीस्ट है, दैट इज सैक्रोमाइसिस सर्वेसी, और ये फर्मेंटेशन में मदद करता है। Penicillium is multicellular and produces antibiotics. Penicillium आपका फंजे हैं, लेकिन ये मल्टीसेलुलर फंजे हैं और ये एंटीबायोटिक्स में मदद करता है बनाने में। सो ये याद रखना, यूनिसेलुलर फंजे आपका यीस्ट है, मल्टीसेलुलर पेनिसिलियम, और यहाँ पर यीस्ट फर्मेंटेशन में मदद करता है और पेनिसिलियम एंटीबायोटिक्स बनाने में। सो हमको रॉन्ग स्टेटमेंट ढूंढना था, वो ऑप्शन बी है इसमें रॉन्ग स्टेटमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार नीट में पूछा गया है, which of the following are the most suitable indicators of SO2 pollution. जो सल्फर डाइऑक्साइड पोल्यूशन है, यहाँ पर आप देख सकते हो, इन चार में से कौन से इंडिकेट करते हैं कि किसी जगह सल्फर डाइऑक्साइड का पोल्यूशन है या नहीं है। सो, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है लाइकन्स। ये आप लोगों ने सुना होगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टेक्स्ट का ही क्वेश्चन है कि जो लाइकन्स होते हैं ये वहाँ पर ग्रो नहीं करते हैं जहाँ पर सल्फर डाइऑक्साइड पोल्यूशन होता है। मतलब कि अगर किसी जगह सल्फर डाइऑक्साइड का ज़्यादा पोल्यूशन है तो वहाँ पर ये लाइकन्स ग्रो नहीं करते हैं। अगर आपको देखना है कि किसी जगह एस ओ टू पोल्यूशन है या नहीं है तो आप वहाँ देखना कि लाइकन्स वहाँ पे ग्रो करते हैं या नहीं। अगर ग्रो नहीं करते हैं तो एस ओ टू पोल्यूशन वहाँ पर है। अगर किसी जगह लाइकन्स की ग्रोथ बहुत अच्छी है तो वहाँ पर एस ओ टू पोल्यूशन नहीं है। और जो लाइकन्स होती हैं ये एसोसिएशन होती है बिटवीन अलगी एंड फंजे, ये भी याद रखना। और यहाँ पर जो अलगी होता है वो आपका ऑटोट्रॉपिक होता है और फंजे आपका हिटीरोट्रॉपिक होता है। सो अलगी फूड बनाएगा और फंजे खाएगा, ओके, और फंजे शेल्टर प्रोवाइड करेगा, क्योंकि फंजे तो हिटीरोट्रॉपिक है, ये फूड नहीं बना सकता है। अलगे ऑटोट्रॉपिक है, इसमें फोटोसिंथेटिक जो पिगमेंट्स हैं, क्लोरोफिल हैं, तो ये फूड बनाएगा। So lichen is association between algae and fungi and lichens are suitable indicators of S O two pollution.
नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हो, which of the following statements is wrong for viroids. जो आपके वायरॉइड्स हैं इनके लिए यहाँ पर आपको देखना है कि इनमें से जो ये चार स्टेटमेंट्स है कौन सा गलत स्टेटमेंट है, रॉन्ग स्टेटमेंट है। They lack a protein coat, they are smaller than viruses, they cause infections, their RNA is of high molecular weight. So अगर हम ऑप्शन ए की बात करें, they lack a protein coat, yes viroids में प्रोटीन कोट नहीं होता है। हमने इससे पहले एक क्वेश्चन में वायरसेस की बात की थी, जहां पर मैंने बोला कि वायरसेस में दो कंपोनेंट्स होते हैं, एक तो उनका प्रोटीन कोट और दूसरा जेनेटिक मटेरियल। सो लेकिन जो वायरॉइड्स है, ये याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट ये स्टेटमेंट्स हैं, ये आपके एग्जाम में तो आने ही आने हैं। जो वायरॉइड्स हैं इनमें प्रोटीन कोट नहीं होता है। सो ऑप्शन ए यहाँ पर ठीक है, they lack a protein coat. Option B, they are smaller than viruses, yes जो ये वायरस होते हैं ये वायरस से स्मॉल होते हैं, ये ऑप्शन भी ठीक है। दे काज इन्फेक्शंस, यस जैसे वायरसेस इन्फेक्शन करते हैं उसी तरीके से वायरसेस भी इन्फेक्शन करते हैं। Their RNA is of high molecular weight, इनका जो आरएनए है इसका जो मॉलिक्यूलर वेट है वो हाई है, ये गलत स्टेटमेंट है। इनका जो आरएनए होता है उसका जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो बहुत ही कम होता है, लो होता है, बहुत ही कम। सो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन डी। हमको यहाँ पर रॉन्ग स्टेटमेंट ढूंढना था, यानी फॉल्स स्टेटमेंट, वो ऑप्शन डी है। सो जो आपके वायरस हैं इनके लिए यहाँ पर याद रखना दो तीन पॉइंट्स कि इनमें प्रोटीन कोट नहीं होता है, इनमें सिर्फ जेनेटिक मटेरियल होता है, सिर्फ जेनेटिक मटेरियल होता है, बस इतना ही है। जैसे आप किसी इंसान को देखते हो उसमें मिलियंस ऑफ सेल्स हैं, लेकिन जो ये वायरस हैं इसमें सिर्फ जेनेटिक मटेरियल होता है। जो आपके वायरसेस हैं, वायरसेस में प्रोटीन कोट और जेनेटिक मटेरियल, याद रखना। और ये स्मॉल होते हैं वायरस से, ये इन्फेक्शन करते हैं और इनका जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो बहुत ही कम होता है, स्मॉल होता है, लो।